हेलो एवरीवन हमारी तीन एप है बुशन साइंस प्लस पहली एप जिसमें हम मेडिकल फार्मसी और नर्सिंग के विडियो लेक्ट्स चुड़ी मेडियल प्रोवाइड करते हैं दूसरी हमारी एप है बुशन साइंस नीट जिसमें हम नीट-related विडियो लेक्ट्छर्स लाइ परिचय बच्चो आज हम जैव प्रोध्दकिकी एवं उसके उप्योग के बारे में जानेंगे वहाँ सर ये रोजक लग रहा है हाँ इसलिए मुझे कौन बताएगा कि जैव प्रोध्दकिकी क्या है आपने सही बताया रितू क्या कोई मुझे बता सकता है कि जैव प्रोध्दकिकी का उप्योग किन प्रक्रियाओं के लिए किया जाता है सेर ऐसी अनेक प्रक्रियाओं हैं जिन के लिए जैव प्रोध्दकिकी का उप्योग किया जाता है जैसे की रूगों की पहचान करने के लिए जीन इस्थानांतरन आ दी, बहुत अच्छे प्रतीक, आओ अब विस्तार से अध्यन करें, इस पार्ट में आप जय प्रोद्दोकी की एवं उसके उप्योग के बारे में जानेंगे उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे क्रिशी में जैव प्रोद्धोकी की के उप्योगों की व्याख्या करना, जीन जीकिसा की व्याख्या करना, आणविक निदान का वरणन करना, पार जीवी जन्तुओं और उनके उप्योगों की व्याख्या करना और नैतिक मुद्दों की चार्चा करना क्रिशी में जैव प्रोद्धोकिकी का उप्योग विशिष्ट उप्योगों में तो किसी उत्पात को बनाने या रुपांतरित कर दें पौधों या जंदों में सुधार करने के लिए जीवानूं, वाइरस, कवक, येज्ट, जन्तुक कोशिका, पादप कोशिका आदी जैसे सजीव जीवों का उप्योग करने वाली प्रोद्धोकिकी के रूप में जैव प्रोद्धोकिकी को विस्तार से परिभाशित किया जाता है क्रिशी में जैव प्रोद्धोकिकी एक कारगर तरीका है जिसके दोरा उन फसलों को तैयार किया जाता है जो हमारे बदलते वातावरण में बहतर प्रदेशन कर सकें। इन में से कुछ पीड़क प्रतिरोधी, शाक नाशी प्रतिरोधी, सूखा प्रतिरोधी, लवण सहनशील, उश्मा प्रतिरोधी, फसलों का विकास शामिल है। जब प्रयोग शाला में एक जीव के जीन को दूसरे जीव को सुथारने या परिवर्तित करने के लिए अभिप्राय पूर्वक इस्थानांत्रित किया जाता है, तो अनुवन्शिक्ता रुपांत्रित जीव यानि जी एमो का निर्मान होता है। आनुवन्शिक्ता रुपांत्रित जीवों का उप्योग आनुवन्शिक्ता रुपांत्रित पौधे कई तरह से उप्योगी हो सकते हैं। कीट पीड़क प्रतिरोधी पौधों के कारण कमपीड़क नाशी का उप्योग करने की आविशक्ता होती है। आर्थिक रूप से अधिक अनुकूल क्यूंकि पीड़क नाशी वायू, ब्रिद्दा और जल में नहीं जाते हैं। फसल की अधिक पैदावार। आनुवन्शिक्ता रुपांतरित फसलों को उन विटामिनों से भरपूर बनाया जा सकता है, जिनकी कुछ प्रधान किस्मों में कमी हो सकती है। क्रिशी में जै प्रधोकी की का उप्योग BT का पास बैसलस थोरिन जेन सीज द्वारा उत्पन क्राई प्रोटीन विभिन कीट पीड़कों के विरुथ प्रभावित जैव की नाशक होते हैं। क्राई जीव विशों को डिम्ब आंतर लियूमन में सक्रिये प्राग जीव विश के रूप में उत्पन किया जाता है। जीव विश आयनिक चिद्रों को बनाने वाली कला में स्वल्प लकन और अंतर वेशन को प्रेरित करने वाले ग्राहियों से जुड़ जाते हैं जो कोशिकाओं और डिम्ब को मार देते हैं। पीड़क प्रतिरोधी पौध है। खादे फसलों का लगभग 25 प्रतिशत भाग नश्ट कर देते हैं। RNA अंतरक्षेप द्वारा विशिष्ट जीन को निश्क्रिये करना इस समस्या का वांचनिये प्राकृतिक समधान है। 203 RNA मध्यवर्ती अंतरक्षेप RNAI जीवों में जीन अभिव्यक्ति को निश्क्रिये करने की सरल और तीवर्विधी है। किसी जीन का निश्क्रिये होना RNA का छोटे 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 RNA में निमनी करण का परिडाम है। जो समझात दूत RNA को लक्षित करने के लिए रिबॉन्ड यूक्लियेज को सक्रिये करते हैं। और शदियों में जैव प्रोदुकी की का उप्योग। अनुवन शिक्ता निर्मित इंसुलिन। इंसुलिन एक हार्मोन है जो अगनाशे द्वारा उत्पन होता है और जो ग्लुकोस के स्तर को नियंत्रित करता है। इंसुलिन दो पॉली पेप्टाइड श्रिंखलाओं का बना होता है श्रिंखला A और श्रिंखला B जो आपस में डाई सल्फाइट से द्वारा जुड़ी होती है। बीटा कोशिकाओं में इंसुलिन प्राग हार्मोन कन्वर्टेज तथा एक्सो प्रोटीएज कार्बोकसी पेप्टाइड एज ए कहलाने वाले प्रोटीन अभगटक एंजाइम की क्रिया द्वारा प्राग इंसुलिन पूर्व वर्ती अनू से संशलेशित होता है। प्राग इंसुलिन के ये रुपांतरण अनू के केंद्रिय भाग अर्थात C-Peptide को प्राग इंसुलिन के C और N अंतस्त सिरों से हटा देते हैं। शेश, पॉली-Peptide B और A श्रेंखलाएं आपस में डाई-सल्फाइड बंधों द्वारा जुड़े होती हैं। परिपक वो इंसुलिन में C-Peptide उपस्तित नहीं होता है। जीन चिकिस्जा अनुवन्शिक दोशों को सही करने के क्रंग में अनुपस्तित या दोशपून जीन की जगह कोशिकाओं में सामाने जीनों को प्रवेश कराना जीन चिकिस्जा कहलाती है। एक कोशिका के जीनोम में नया जीन प्राप्त करने के लिए इसे सम्वहख क्यलाने वाले एक अनौ में किया जाना चाहिए। वर्तमान में उप्योग किये जा रहे सबसे सामानने समवाहक विशाणूं हैं जो प्रकृतिक रूप से आक्रमन कारी कोशिकाएं हैं और अपने अनुवन्शिक बदार्थ को कोशिका के जीनों में प्रवेश कराती हैं। एक समवाहक के रूप में विशाणूं का उप्योग करने के लिए विशाणूं के जीनों को हटा कर कोशिका के लिए निर्धारित नई जीन को प्रतिस्थापित किया जाता है। जब विशाणूं कोशिका पर हमला करेगा तो ये अपने अनुवन्शिक बदार्थ प्रवेश क एक सफल इस्थनांतरण के परिणाम सरूप लक्षित कोश्का में अब नया जीन होगा, जो दोशपूर्ण जीन द्वारा उत्पन समस्य को सही करेगा। विशाणूं जिनका संभागों के रूप में उप्योग किया जा सकता है, उनमें शामिल हैं रेट्रो वाइरस जैसे HIV, एडिनो वाइरस, एडिनो संबंध वाइरस और सरल परी सफ्र विशाणूं। आणविक निदान किसी उतक या तरल में प्रोटीन, डिने, आरेने जैसे अणूओं के अध्यम द्वारा रूगों की पहचान करने की प्रक्रिया आणविक निदान कहलाती है। आईयो मारकर का उप्योग, आउशद प्रतिक्रिया, आउशद उपापचय, प्रतिकूल प्रभाव और रोग प्रगती को प्रभावित करने वाली अनुवण शिक्विभनताएं। आउशद या नैदानिक संयोजन का विकास और चिकिस्ये उप्योग, उभरती हुई फार्मेको जिनोमिक और आणविक नैदानिक प्रद्योगी की नैदानिक और व्यक्तिकत चिकिस्या में विनिया मत मुद्दे। पारजीवी जन्तु, ट्रांसजेनिक अनिमल्स, जन्तु जिनकी आनुवणशिक विशेष्टाओं को एक रुपांतरित जीन द्वारा या अनुवणशिक प्रद्योगी की तक्नीक का उप्योग करके दूसरे जीव से प्राप्त जीन के अंतर वेशन द्वारा बतल दिया ग कुछ पार्जीवी जन्तों का विशिस्ट आर्थिक लक्षणों के लिए उत्पादन किया जाता है। उधारन के लिए पार्जीवी पशुओं को विशिस्ट मानव प्रोटीन युक्त दूद उत्पन करने के लिए बनाया गया था। जो मानव वातिस्भीती के उपचार में सहयता करती है। का उप्योग। मानव कल्यान के लिए इन जन्तों के लाभूं को निम्निक शित्रों में वर्गिक क्रित किया जा सकता है। क्रिशी, आउशधी और उद्ध्योग। क्रिशी उप्योग, प्रहजनन, पारंपरिक प्रहजनन अधिक समय लेने वाला मुश्किल कार है। जह प्रद्ध्योग के उप्योग से कम समय में और अधिक परिशुधता के साथ जन्तों में विशेशताओं को विक्सित करना संभव हो गया है। इसके लाभा उपज बढ़ाने के लिए किसानों को एक आसान तरीका भी प्रदान करता है। गुणवत्ता पार जीवी गाएं अधिक दूद उत्पर्न करती हैं या कम लेक्टोज या कॉलेस्ट्रोल वाला दूद उत्पर्न करती हैं। सुवर और पशु जिन में अधिक मास होता है भेड जो अधिक उन देती हैं। रोग प्रतिरोध वैक्यानिक रोग प्रतिरोधी जन्तूओं को उत्पर्न करने के लिए प्रयासरत हैं। जैसा की इन्फ्लूएंजा प्रतिरोधी सुवर लेकिन चीन की बहुत ही सीमिस संख्या वर्तमान में पालतू जानवरों में रोगों के प्रतिरोध के लिए सिम्मेदार है। चिकिस्सा उप्योग जीनो ट्रांस्प्लांटेशन पारजीवी स्वर प्रतिरोपन अंगों की कमी को पूरा कर सकते हैं। पोशन संपूरक और औशधियां इंसुलिन, व्रिद्धी हार्मोन और रुधेर इसकंदन रोधी कारकों को पारजीवी गाय, भेड या बकरी के दूस से शिग्र ही प्राप्त किया जा सकता है या पहले से ही प्राप्त किया जा चुका है। मानव जीन चिकिस्सा में जीन की दोशपूर्ण प्रतिलिपियों वाले व्यक्ति के जीनों से जीन की समाने प्रतिलिपी जोड़ना शामिल है। पांच हजार नामित अनुवन्शिक रोगों के उपचार की संभावना बहुत अधिक है। और पाड़ जीवी जन्तू एक महत पूर्ण भूई का निभा सकते हैं। औद्योगिक उप्योग सन 2001 में कैनेडा में नेक्सिया जैवप्रोद्गिकी के दो वग्यानिकों ने दूद पिलाने वाली बक्रियों की कोशिकाओं में स्पाइडर जीन को आपस में जोड़ दिया। बक्रियों ने अपने दूद के साथ रेशम निर्मान आरंब कर दिया और बाल्टी में अपने शरीर से महीन रेशम के सूतरों को स्रावित किया। दूसे पॉलिमर सूतरों को निकाल कर और उनको धागों में बुनकर वग्यानिक एक हलका, कठोर, लचीला पदार्थ बना सकते हैं जिसका उपयोग, सैन्निवर्दी, चिकिस्सा में सूक्षम सीवन और टैनिस रेकेट के तार जैसे अनुप्रयोगों में उपयोग किया जा सकता है। ऐसे जीवों के रुपांतरण और उपयोग से अनुमत एककस्व की समस्याएं भी उत्पन्न हुई हैं। इसलिए भारत सरकार ने संगठन इस्थापित किये हैं जो आनुवन्शिक रुपांतरण की वैधानिकता और जन सिवा के लिए आनुवन्शिकता रुपांतरित संत्रिकी संतुति सम्मिती यानि G.E.A.C. है। सन 2001 और 2002 में भारत में 93 मिलियन टन चावल का उत्पादन हुआ और 2011 और 2012 तक सरकार का लक्ष 129 मिलियन टन चावल उत्पादन का है। बायो पायरेसी बायो पायरेसी प्राकृतिक रूप से पाई जाने वाली जैवरासाइनिक या आनुवन्शिक सामगरी का वैवसाइक रूप से उप्योग करने की कारेपणाली है। विशेश कर एकस्व प्राप्त करके जो उस समुदाय जिससे ये उत्पन हुई है उसको उचित मौवजे का भुक्तान करने में विफल रहने पर भविश में इसके उप्योग को प्रती बंधित करती है। भारत में उगने वाला पास्मती चावल अपने विशिष्ट स्वाद और सुगंद के लिए मशूर है। लेकिन एक अमरीकी कमपनी ने अमेरीकन एकस्व वा ट्रेट मार्क कार्याले द्वारा एकस्व अधिकार प्राप्त कर लिया था। इस कमपनी ने भारतिय किस्मों को अर्थ बौनिकिस्मों से संकरन करा कर बास्मती की नई किस्मों विक्सित की। क्या आप जानते हैं? अमेरिकी शूद करताओं ने एक प्रणाली विक्सित की है जिसमें नीले प्रकाश को सक्रिये करके किसी भी वांचित जीन को प्राप्त किया जा सकता है तथा टर्न आउन या टर्न आउफ कर सकते हैं जो जह प्रोद्दोगी की और चिकिस्सा में अनुसंधान के लिए हो सकते हैं ये पहली बार है जब DNA के विशिष्ट खंडों को टर्न आउफ किया गया है उन्होंने अमेरिकन केमिकल सोसाइटी के जनरल में प्रकाशित अपने शोध पत्रों में प्रकाश की तीवरता का उप्योग करके जीन अभिव्यक्ति के इस्तर को अनुकूल बनाने के बारे म जानकारी भी दी है साहरांश आईए हमने जो कुछ सीका है उसे संक्षेप में दोहराएं विशिष्ट उप्योगों है तू किसी उत्पात को बनाने या रूपांतरित करने पौधों या जन्तों में सुधार करने के लिए जीवाडों वाइरस कवक यीस्ट जन्तु कोशिका पादप कोशिका आदी जैसे सजीव जीवों का उप्योग करने वाली प्रद्योकिकी के रूप में जयव प्रद्योकिकी को विस्तार से परिभाशित किया जाता है आर एन ए अंतर्क शेप दौरा विशिष्ट जीन को निश्क्रिय करना कीठ हमले की समस्या का वांचनिय प् जीनों को प्रवेश कराना जीन सी किस्ता कहलाती है किसी उतक या तरल में ट्रोटीन डी एने आर एने जैसे अनों के अधियन दौरा रोगों की पहचान करने की प्रक्रिया आन्विक निदान कहलाती है जन्तु जिनकी आनुवंशिक विशेष्टाओं को एक रुपान्तरित जीन द्वारा या आनुवंशिक प्रव्द्वकिकी की तकनीक का उप्योग करके दूसरे जीव से प्राप्त जीन के अंदर विशन द्वारा बतल दिया गया है पार जीवी जन्तु कहलाते हैं भारा सरकार ने संगठन इस्थापित किये हैं जो आनुवंशिक रुपान्तरण की वैथानिक्ता और जन्सेवा के लिए आनुवंशिक्ता रुपान्तरित जीवों के सन्निवेश की सुरक्षा की बारे में निरणय लेने के लिए अधिक्रित हैं बायो पायरेसी प्राकृतिक रूप से पाई जाने वाली जैवरासाइनी किया आनुवंशिक सामगरी का वैवसाइक रूप से उप्योग करने की कारेपनाली है विशेश कर एक अस्व प्रात करके जो उस समुदाय जिससे ये उत्पन हुई है उसको उचित मौवजे का भुगतान करने में विफल रहने पर भविश में इसके उप्योग को प्रतिबंधित करती है प्रतिबंधित करती है